हलो नमस्ते हमारे special session in the news में आज हम बात करेंगे G5 Sahil Force के बारे में हम आपको बताएंगे क्या है G5 Sahil Force और हाली में चर्चा में क्यों है और किस देश को लेकर चर्चा में हम आपको बताएंगे उस देश के बारे में भी विश्तार से और समझाने कोशिश करेंगे एक्जामने आपसे एक्जाम में कैसे किसन पुछ सेगा हम आपको बताएंगे हमारे ये session आपको बदत करेंगे UPSC Pre 2023 HCS 2021 जिसका एक्जाम है 10 जुलाई 2022 इसके अलावा अन्य वंडे एक्जाम में जैसे UPSC CPF आदी हम आपको बताएंगे जैसे कि आपने कल 5 जून को UPSC Pre का ए देखा होगा किस तरह से exam complete current oriented था इस तरह से हमारे इन session की importance और भी भड़ जाती है और आंतिम हम आपको ये भी समझाने को सिस करेंगे कि एक्जामने आपसे exam में कैसे क्योशन बूच सकता है हम आपको बताएंगे G5 Sahil Force के बारे में फिर बताएंगे हम आपको Sahil क्या है आख समू है जो कि अफरीका महदीब के हैं और ये उस छेतर में जिसे हम सहयल छेतर कहते हैं उसमें भड़ते आतंकवादी खत्रे को लड़ने के लिए 2017 में इस बल का गठन किया था इसमें अफरीका महदीब के 5 देश है वो 5 देश है चाड बुरकेना फासो माली नाइजर और मा पास देश है जिन से मिलके बड़ा है इसलिए से कहते हैं जी फाइब इसके अला हम आपको बता दें अखिरकार सहयल यहां जो यूज हुआ है वो सहयल छेतर कुण सा है अफरीका महदीब का अफरीका का सहयल छेतर उत्तर में सहारा और दक्षिण में शुडानी सवाना के ब लाल सागर के बीच उत्री अफरीका के दक्षिण मद्य अक्षानसों में यह फैला हुआ है इस सेक्तर के उत्री सेनेगल दक्षणी मारिटान्य है उत्री बार्क बुर्केना फासों है मद्य में इसके माली है माली जो कि अफरीका महदीब का सबसे गरीब देश है और इसके तो ये लावा ये एक Landlog Country है, अफ़रीका महाधीड की सबसे बड़ी Landlog Country, माली है Algeria के चरम दक्षिन, Nigeria के चरम उत्तर, Niger, Cameroon के चरम उत्तर और मत्य अफ़रीका गन राज्ये, मत्य और दक्षिन शुडान, चाड, दक्षिन शुडान के चरम उत्तर इथोपिया और इरिटीरिया के चरम उत्तर के चेतर में सामिल है यानि कि जो साहिल चेतर है ये ये यूरोपिय महादीब के उत्तर पस्तिम में स्थित है जहां भड़ते आतंगवाद को रोकने के लिए और उसको खत्रों को देखते हुए वह जी फाइप साहिल फोर्स का गठ इस्लामिक स्टेट और अलकाइदा चरमफंती सम्हूं के बढ़ते परभाओं के बाद 2021 की पहली सहमाई में अफ्रीका आतंगवाद से सबसे जादा परभाव इच्छेतरिये बढ़ गया है हाली में इसके लाओ हम आपको यहीं बता दें कि आखिरकार यह जी फाइप साहिल चर्चा में क्यों है यह चर्चा में इसलिए है क्योंकि 19 मई 2022 को अफ्रीका के लिए सेंथ राश्टर की सिर्ष राजनेतिक अधिकारी ने माली के साहिल चेतरिये आतंगवादी रोधी बल से हटने क जानगर दी यानि की जो माली देश है जो कि अफिरिका महदीप का सबसे बढ़ा लैंड लोक कंडरी है now इसने अब G5 समु से यानि इस G5 साहिल चेतर से अपने हटने की जानगर दी लेगंढ़िस ने यह का कि आगे हम इस G5 साहिल फोर्च के सदस्से नहीं रहेंगे इसलिए ये हाली में चर्चा में है बात करें माली के भी तो माली एक पस्चमी अफरीका के सहरा रेगिस्थान में फैला एक विशाल देश है एक समय कई पूर उपनिवेशिक सामराज्यों का निवास्थान रहा है और ये लेंड लोग कंट्री है अफरीका देश इस माहदीब के सबसे बड़े देशों में से एक है ये दुनिया के सबसे गरीब राष्टों में से भी एक है वर्स 1960 में ये फ्रांस से संतंत्रता इसे मिली वर्स 1902 में के लोगतांतिक चुनाओं तक सूखारा विद्रो, तक्ता, पल्ट और तेश साल के सन्यत आनसाई का कष्ट इस देश ने सहा है और कई सन्यत आसनों का भी हन्भो किया है वर्तमान में ये जिहादी हमलों और जातिये हिंसा से जूज़ रहा है और इसकी राजधानी बमाकों है बात करते हैं एक्जामनर की एक्जामनर आपसे पुछ सकता है माली, माली के आगे बता देगा कि माली क्यों चर्चा में जिस तरह आप यूपियस सिप्रीम आपकर एक्जाम पुछा था देश, जेश के आगे लिख दिया है हाली में इसमें सेन्य तक्ता पल्ट हुआ है इस तरह है माली, माली के आगे लिख सकता है जी फाइब साहिल यानि कि माली जी फाइब साहिल को लेके हाली में चर्चा में है इसके अलावा एक्जामेदर आप से पूछ सकता है निम लिखित में कुन से देश G5 के सदसे हैं या नहीं है इसलिए आप कुन पांस देशों के बारे में पता होना चीए एक्जामेदर आप से पूछ सकता है कि G5 साहिलफोर्स का अगठन कव हुआ इसका अगठन 2017 में वा था और इसमें पांस अफ्रीक की देशों दुआराईए स्थापित किया गया था और किसले स्थापित किया गया था ये बढ़ते आतंकवादी खत्रे को लड़ने के लिए इस वल का गठन किया गया था था थैंक्यू